There are some horse and hen. If heads are counted and there are 300, and if legs are counted there are 750, how many hens are there? इस क्वेश्चन को भी आपने ट्रेडिशनल तरीके से बहुत आसानी से करा होगा। आपने अज्यूम कर लिया लेट से ये हेन था और horse था, तो आप अज्यूम कर लेते हो क्या कि लेट से एक्स है हेन, तो horse कितना हो जाएगा 300 माइनस एक्स। हेन के दो टू लेग्स होते हैं तो एक्स इंटू टू करोगे प्लस क्या लिखोगे, horse के फोर लेग्स होते हैं तो आप 300 माइनस एक्स इंटू फोर करोगे और ये टोटल लेग इक्वेट कर दोगे 750 से, और यहाँ से आप आंसर फाइंड आउट कर लोगे। लेकिन हम इस मेथड का यूज नहीं करेंगे, इसके बदले अल्टरनेट मेथड का यूज करेंगे। यहाँ पे टोटल लेग्स को देख लेते हैं एलिगेशन से। यहाँ पे क्या गिवन है, हेन है, और यहाँ पे क्या गिवन है, horse है, और टोटल लेग्स आपको गिवन है 750 और हेड कितना गिवन है 300। तो अगर सारे के सारे हेन होते, एक भी horse नहीं होता, तो नंबर ऑफ लेग्स कितना होता, 600। अगर सारे के सारे horse होते, एक भी हेन नहीं होता, तो नंबर ऑफ लेग्स कितना होता, 1200। लेकिन कुछ हेन है और कुछ horse है, तो दोनों को मिलाकर एवरेज वैल्यू कितना है, 750। सो हमें यहाँ पे रेशियो आसानी से मिल जाएगा, और ये रेशियो कितना आएगा, 1200 माइनस 750 करोगे बच्चे तो ये किसके इक्वल आएगा, 450 के, और 700 माइनस 600 तो यहाँ पे डिफरेंस कितना आएगा, 150 का। तो यही आपको रेशियो मिल जाएगा हेन में और horse में। तो ये वैल्यू किसके इक्वल होगा, थ्री इस टू वन में, मीन्स फोर यूनिट का वैल्यू किसके इक्वल था, 300 के। सो वन यूनिट का वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगा, 75, और थ्री यूनिट का वैल्यू कितना होगा, 225। सेसन। सो आपसे पूछ रहा था कितने हेंस है, तो हेंस की संख्या कितनी हो जाएगी, 225। नंबर ऑफ हेंस कितना होगा, ऑप्शन नंबर सी।